हेलो एवरीवन, इस क्वेश्चन के अंदर क्या गिवन दे रखा है पहले ये देख लेते हैं और फिर इस क्वेश्चन के सॉल्यूशन की तरफ हम लोग चलेंगे। तो यहाँ पे क्वेश्चन में क्या गिवन दे रखा है, if resultant of two vectors A and B shown in the figure is equal to under root seven B then value of B by A. तो बी बाय ए की वैल्यू हमसे पूछी गई है। देखिए यहाँ पे ए वेक्टर और यहाँ पे हमारे से बी वेक्टर पूछा गया है। ये हमारा ए वेक्टर और ये हमारे पास बी वेक्टर। अब देखिए इन दोनों के बीच में एंगल कितना गिवन दे रखा है, 60 डिग्री। तो हम यहाँ पे क्या करते हैं, रिजल्टेंट का फॉर्मूला लिखते हैं। रिजल्टेंट का फॉर्मूला हो जाएगा अंडर रूट में A square plus B square plus two A B cos sixty degree हो जाएगा ना। अब देखिए रिजल्टेंट की वैल्यू यहाँ पे कितनी जाएगी, under root seven B that is equal to under root में A square plus B square plus two A B cos sixty की value one by two, two से टू कट जाएगा तो यहाँ पे कितना आ जाएगा बेटा, यहाँ आएगा अंडर रूट में A square plus B square plus A B that is equal to under root seven B. अब देखिए दोनों साइड स्क्वायर मैं बहुत साइड कर देता हूँ, स्क्वायरिंग बोथ साइड। जब मैं स्क्वायरिंग बोथ साइड करता हूँ तो हमारे पास आ जाएगा यहाँ पे seven B square is equal to A square plus B square plus A B आ जाएगा। अब देखिए यहाँ पे मैं आ, ये वाली टर्म, अच्छा पूरी टर्म को, ऐसा इस वाली टर्म को मैं इस तरीके से यहाँ पे zero A square plus B square plus A B और ये माइनस बी स्क्वायर आ जाएगा। जब मैं इसको सॉल्व करता हूँ तो यहाँ पे आ जाएगा ए स्क्वायर और यहाँ पे आ जाएगा माइनस सिक्स बी स्क्वायर और ये आ जाएगा ए बी। ठीक है, अब मैं क्या करता हूँ, divide the whole equation, divide the whole equation by A square. A square से मैं डिवाइड करता हूँ तो ये वाली टर्म जीरो हो जाएगी। यहाँ पे A square divided by A square minus six B square by A square और यहाँ पे आ जाएगा plus A B by A square. तो ये स्क्वायर से ये स्क्वायर कट जाएगा, ए स्क्वायर से ये कट जाएगा वन पे, that is equal to one minus six B square by A square minus plus B by A हो जाएगा, है ना। अब देखिए अगर मैंने मान लिया, लेट लेट कर लीजिए, let x is equal to B by A, ये बी बाय ए के बराबर मान लिया, तो ये वाली जो इक्वेशन बन जाएगी वो one minus six x square हो जाएगा, बी बाय ए का होल स्क्वायर, और यहाँ पे प्लस एक्स हो जाएगा बेटा। तो अगर मैं इस इक्वेशन को थोड़ा सा मॉडिफाई कर दूं तो मैं इस पूरी टर्म को, जो कि ये वाली पूरी टर्म है, ये मैं दूसरी साइड इक्वल टू के इधर ले आता हूँ, तो हमारे पास six x square minus x minus one equal to zero हो जाएगा।
अब देखिए ये अगर हम क्वाड्रेटिक इक्वेशन हम लोग सॉल्व कर लेते हैं, ये वाली क्वाड्रेटिक इक्वेशन अगर मैं सॉल्व कर लेता हूँ तो हमारे पास x की वैल्यू मिल जाएगी, और जब मैं x की वैल्यू निकल जाएगी हमारे पास तो इस b बाई ए की वैल्यू मिल जाएगी हमारे पास। तो हम लोग क्या करते हैं देखिए, तो यहाँ पे आ जाएगा six x square minus x minus one equal to zero. यहाँ पे सिक्स एक्स स्क्वायर को मैं as it is minus three x plus two x, ये फैक्टर बन जाएगा इक्वल टू जीरो। अब देखिए सिक्स एक्स और थ्री एक्स में से यहाँ पे अगर आप लोग ध्यान से देख पा रहे हो six x square minus three x में से अगर मैं कॉमन लेता हूँ तो यहाँ पे थ्री एक्स कॉमन आ जाएगा और यहाँ पे बचेगा two x minus one plus यहाँ पे क्या बचेगा वन और यहाँ पे अंदर क्या बचेगा two x minus one that is equal to zero. Two x minus one और यहाँ पे बचेगा three x plus one that is equal to zero. X is equal to one by two, x is equal to one by two और यहाँ x is equal to minus one by three. अब देखिए हमें एक्चुअल में बताना क्या है बेटा, हमें बताना है b का मैग्नीट्यूड और डिवाइडेड बाय ए का मैग्नीट्यूड। मैग्नीट्यूड तो पॉजिटिव ही होगा हमेशा, तो ये हमारा आंसर आएगा वन बाय टू। तो ये आपका आंसर आ गया, ये वाला आंसर आपका नहीं होगा बेटा। तो I hope आप लोगों को ये फोर्टी थ्री क्वेश्चन आ गया होगा समझ में। I hope आप लोगों को ये फोर्टी थ्री क्वेश्चन आपको समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या गिवन दे रखा है, देखिए इस चीज़ को समझते हैं पहले। देखिए क्वेश्चन में हमें गिवन दे रखा है कि if a vector, if a vector plus b vector equal to c vector and a plus b equal to c, then the angle between a and c. तो हम लोग ये डायरेक्टली कह सकते हैं बेटा कि a vector plus b vector equal to c vector, मतलब कि यहाँ पे c vector is the, c vector is the resultant of a vector and b vector. C vector जो है हमारा रिजल्टेंट है किसका, ए और बी का। अब देखिए एक स्टेटमेंट तो हमें ये, इस स्टेटमेंट से तो हमें ये चीज़ समझ में आती है बेटा। अब देखिए यहाँ पे बोला गया है कि a plus B equal to c. अगर मैं ए के मैग्नीट्यूड को बी के मैग्नीट्यूड से डायरेक्टली ऐड कर देता हूँ तो हमारे पास डायरेक्टली सी मिल जाता है, तो a plus B equal to c मिल जाए बेटा। I hope आप लोगों को ये समझ में आया। तो और ये चीज़ तभी होती है जब दो वेक्टर को मैं डायरेक्टली ऐड कर दूं मैग्नीट्यूड वाइज और हमारे पास रिजल्टेंट मिल जाए। ऐसा तभी पॉसिबल हो सकता है जब ए और बी के बीच में एंगल क्या हो बेटा, जीरो। अब देखिए ए और बी के बीच में एंगल जीरो, मतलब कि ऐसा तभी पॉसिबल हो सकता है जब हमारे पास ए वेक्टर ये रहा, ठीक है बेटा, ए वेक्टर ये रहा और बी वेक्टर भी हमारे पास इसी के ऊपर मान लेता हूँ मैं यहाँ पे, ये हमारे पास ये बी वेक्टर है ना, ए वेक्टर और बी वेक्टर दोनों ऐड कर दूं तो हम लोग इस दोनों का जो नेट रिजल्टेंट होगा वो हमारे पास सी वेक्टर ये हमारे पास मिल जाएगा बेटा। अब ये हम लोग सी वेक्टर का मैग्नीट्यूड अगर मैं बताऊं तो सी वेक्टर का मैग्नीट्यूड जो होगा वो होगा ए प्लस बी डायरेक्टली हम लोग ऐड कर दें तो ये हमारे पास सी वेक्टर का मैग्नीट्यूड मिल जाएगा। ठीक है, I hope आप लोगों को ये समझ में आएगा। तो इसका मतलब a angle between, A vector and B vector is zero degree, angle between A vector and C vector is also zero, क्योंकि देखिए, अ, ए वेक्टर का डायरेक्शन ये है और सी वेक्टर का डायरेक्शन भी इधर ही है, तो दोनों के बीच में एंगल जीरो डिग्री है। तो आई होप आप लोगों को समझ में आ गया होगा। अ, तो 44 डिग्री, 44 का आंसर होगा फर्स्ट, अ, तो फर्स्ट ऑप्शन, अ, करेक्ट होगा बेटा। आई होप आप लोगों को ये पॉइंट समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं बेटा। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कह रहा है, ये भी उसी के जैसा क्वेश्चन है। Two vectors A and B are such that A vector plus B vector equal to C vector and A minus B equal to C, which of the following statement are correct. देखिए ये स्टेटमेंट हमें बोल रहा है कि A vector plus B vector equal to C vector, ये हमारे पास C vector is the, C vector is the resultant of, resultant of A vector and B vector. A vector और बी वेक्टर का रिजल्टेंट है। अब देखिए यहाँ पे A minus B equal to C. अब देखिए यहाँ पे देखिए अगर आप लोग ध्यान से देख पा रहे हो तो ए और माइनस बी, देखिए इसको हम लोग इस तरीके से लिख सकते हैं A plus minus B equal to C, इस तरीके से लिख सकते हैं बेटा। अब देखिए अब यहाँ पे अगर आप लोग ध्यान से देख पा रहे हो कि ये हमारे पास ए का मैग्नीट्यूड है और ये हमारे पास बी के माइनस का मैग्नीट्यूड है, मतलब कि नेगेटिव बी वेक्टर का मैग्नीट्यूड है ना, तो ये हमारे पास आ गया और ये माइनस करने पे हमारे पास रिजल्टेंट आ रहा है। मतलब कि दो वेक्टर का माइनस करने पे रिजल्टेंट हमें कब मिलता है, जब वो दोनों वेक्टर्स एंटी पैरेलल हो। तो मतलब कि अगर मैं बोलूँ ए वेक्टर हमारे पास ये रहा और ये हमारे पास बी वेक्टर ये रहा, ठीक है, इन दोनों का जो नेट रिजल्टेंट है वो हमारे पास सी वेक्टर हमारे पास ये होगा बेटा। और ये सी वेक्टर कैसे आएगा, A minus B, A minus B के, अ, सब्ट्रैक्ट करने पे आएगा हमारे पास आंसर। तो हमारे पास ए और B, angle between A vector and B vector is 180 degree होना चाहिए। और मैं ये कह सकता हूँ A vector is anti parallel to B vector, A vector anti parallel है बी वेक्टर के। तो आई होप आप लोगों को ये पॉइंट समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन हमें क्या है, कह रहा है बेटा, हमें ये कह रहा है कि एक डायग्राम दे रखा है। In the vector diagram shown in the figure, R vector is the resultant of vector A and B. A and B का रिजल्टेंट है हमारे पास आर वेक्टर। तो अब आर तो कैसे करेंगे हम लोग, देखिए अब ये डायग्राम मैं एक बार कॉपी कर लेता हूँ। ये हमने कॉपी कर लिया इस तरीके से, अ, कॉपी कर लिया और यहाँ पे हमने, अ, पेस्ट कर दिया।
अब देखिए यहाँ पे आपको क्वेश्चन में क्या गिवन दे रखा है, देखिए और चीज़ और क्या गिवन दे रखा है कि if are are का मैग्नीट्यूड जो है वो बी बाई टू है, then value of angle theta. तो आर का जो मैग्नीट्यूड है वो है बी बाई टू और बी का मैग्नीट्यूड हमारे पास ये गिवन दे रखा है बेटा, ठीक है। तो अब देखिए टेन थीटा की बात करते हैं, टेन थीटा तो नहीं होगा क्योंकि यहाँ पे हमारे पास टेन थीटा का यूज़ होगा नहीं। यहाँ पे, यहाँ पे देखिए हमारे पास ये हमारे पास परपेंडिकुलर हो जाएगा। परपेंडिकुलर क्यों हो जाएगा? क्योंकि ये वाला एंगल थीटा है, थीटा के सामने वाली साइड परपेंडिकुलर हो जाएगी, ये वाली साइड हाइपोटेनियस हो जाएगी, ये वाली साइड हाइपोटेनियस हो जाएगी। तो परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनियस का यूज़ हम लोग साइन थीटा के लिए यूज़ करते हैं। परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनियस, परपेंडिकुलर की वैल्यू बी बाई टू है और बी बाई टू है और हाइपोटेनियस और हाइपोटेनियस की वैल्यू बी है। तो अगर हम इसको सॉल्व करते हैं तो sine theta is equal to one by two, तो थीटा की वैल्यू हो जाएगी थर्टी डिग्री। आपसे क्वेश्चन में यहीं तक पूछा गया है बेटा, थर्टी डिग्री का एंगल पूछा गया है। अगर आप लोगों से पूछा गया होता, ये थीटा की वैल्यू पूछी गई है generally, then the value of theta angle, angle theta की वैल्यू अगर बोला गया होता what is the angle, तो angle between A vector and B vector, ये भी पूछा जा सकता था, angle between A vector and B vector. तो ये इसका आंसर क्या होगा बेटा, एंगल बिटवीन ए वेक्टर हम लोग कैसे निकालेंगे? देखिए बी वेक्टर हमारे पास इस डायरेक्शन में है और ए वेक्टर हमारे पास ये रहा बेटा। अब मैं इसको आगे की ओर शिफ्ट कर देता हूँ, ठीक है, आगे की ओर मैं शिफ्ट इस तरीके से करूँगा, इस तरीके से, ठीक है। ये हमारे पास ए वेक्टर हो जाएगा, ये हमारे पास, तो ये वाला हमें एंगल लेना पड़ेगा, ये हमारे पास फाई एंगल होगा। Angle between A vector and B vector is phi, और ये फाई की वैल्यू हम लोग कैसे निकालेंगे, 180 minus theta that is equal to 180 minus thirty degree that is equal to 150 degree. ये आपसे आंसर क्वेश्चन पूछा जा सकता था बेटा, है ना। तो हमारा जो आंसर होगा वो 30 डिग्री होगा। वो 30 डिग्री क्यों होगा? क्योंकि हमसे थीटा एंगल ही पूछा गया है। अगर आपसे क्वेश्चन में पूछा गया होता ए एंड बी के बीच का एंगल, तो एंगल ए एंड बी का बीच का एंगल 150 डिग्री होगा बेटा। I hope आप लोगों को ये क्वेश्चन समझ में आया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, बहुत ही ईजी क्वेश्चन है और बहुत ही बार पूछा जाने वाला क्वेश्चन है। The resultant of A vector and B vector makes an angle alpha with the A vector and beta with B vector, then तो हमें इनमें से ऑप्शन करेक्ट पूछना है। तो ये वैसे थियोरेटिकली बताया जाता है, यहाँ पे मैं आपको बताता हूँ। देखिए ये मेरे पास मान लेते हैं ए वेक्टर है और ये हमारे पास बी वेक्टर है बेटा, ठीक है। अब देखिए, अब इन दोनों का रिजल्टेंट जो होगा वो कुछ यहाँ से कहीं यहाँ बीच में से पास हो रहा होगा, यहाँ से पास हो सकता है या फिर कहीं यहाँ से पास हो सकता है, यहाँ से पास हो सकता है, वो डिपेंड करता है। तो मैं मान लेता हूँ जनरली मैंने एक रिजल्टेंट मैंने मान लिया, ये हमारा रिजल्टेंट है, ये दिस इज़ द रिजल्टेंट, और ये हमारे पास अल्फा एंगल है और ये हमारे पास बीटा एंगल है, ठीक है बेटा। अब देखिए समझिएगा, अब यहाँ समझिए, अगर हमारे पास तीन केसेस पॉसिबल हो सकते हैं, पॉसिबिलिटी क्या है? फर्स्ट केस पॉसिबिलिटी ये है कि बेटा if magnitude of A vector is greater than magnitude of B vector. देखिए हमारा, हमारा फर्स्ट केस ये पॉसिबल हो सकता है, सेकंड केस ये पॉसिबिलिटी हो सकती है कि ए वेक्टर का मैग्नीट्यूड बी वेक्टर के बराबर आए, और थर्ड केस पॉसिबल ये हो सकता है इफ ए वेक्टर का magnitude is less than B vector का मैग्नीट्यूड। अब मेरी बात ध्यान से समझिएगा, मेरी बात ध्यान से सुनिएगा। देखिए ये आर वेक्टर जो है, ये आर वेक्टर जो है, ये वेक्टर उस तरफ झुकेगा जिस तरफ जिसका मैग्नीट्यूड ज़्यादा होगा। जैसे फॉर एग्जांपल अगर मैं बोलूँ ए वेक्टर ये रहा, बी वेक्टर ये रहा, ए वेक्टर ये रहा, बी वेक्टर ये रहा, ठीक है बेटा। अब देखिए ये अल्फा एंगल ए से बना रहा है, बीटा एंगल बी से बना रहा है। अगर मैं बोलूँ कि हमारा जो ए का मैग्नीट्यूड फर्स्ट वाले केस में ए का मैग्नीट्यूड ज़्यादा है, या फिर कुछ भी बोलो, चलो मैं ये एक स्टेटमेंट में ही मैं आपको ये बताता हूँ कि हमारा जो रिजल्टेंट वेक्टर है उस तरफ ज़्यादा झुका रहेगा जिसका मैग्नीट्यूड ज़्यादा होगा। फॉर एग्जांपल अगर मैंने बोला कि हमारा फर्स्ट केस, जैसे मैंने यहाँ पे फर्स्ट केस डिस्कस करना है, इफ ए वेक्टर का मैग्नीट्यूड ज़्यादा है बी वेक्टर के मैग्नीट्यूड से, तो अब यहाँ पे मैंने मान लिया कि ये हमारे पास ए वेक्टर और ये हमारे पास बी वेक्टर, तो यहाँ पे आपको ज़्यादा क्लियरली विजुलाइज हो रहा होगा कि ए वेक्टर का मैग्नीट्यूड ज़्यादा है बी वेक्टर के से। तो जो हमारा जो रिजल्टेंट होगा वो रिजल्टेंट वेक्टर अल्फा इस तरीके से बनेगा, ज़्यादा झुका रहेगा ए वेक्टर की तरफ, बीटा वेक्टर बीटा एंगल ज़्यादा बड़ा होगा। तो इस केस में alpha is less than beta, alpha angle छोटा होगा बीटा से, ठीक है। अब देखिए अगर मैं बोलता हूँ इसके नेक्स्ट केस में ए वेक्टर ये रहा और बी वेक्टर ये रहा, ठीक है, ये ए वेक्टर और ये बी वेक्टर, और इन दोनों के बीच का एंगल थीटा है। तो इन दिस केस तो मैं बोलूँगा कि जो हमारा जो रिजल्टेंट है वो दोनों के बीच में से पास होगा बेटा, ठीक है। तो ये अल्फ़ा और ये बीटा एंगल, ये अल्फ़ा और बीटा दोनों आपस में बराबर होंगे, ठीक है। नेक्स्ट केस में अगर मैं बोलूँ कि हमारे पास, ये हमारे पास ए वेक्टर ये रहा और ये बीटा वेक्टर बी वेक्टर ज़्यादा बड़ा है, ये आप लोगों को विजुलाइज भी हो पा रहा होगा। तो अब यहाँ पे हमारा जो नेट रिजल्टेंट वेक्टर होगा वो बी की तरफ ज़्यादा झुका हुआ होगा इस तरीके से। तो ये हमारा रिजल्टेंट वेक्टर, ठीक है, ये हमारे पास, ये हमारे पास बी वेक्टर। तो यहाँ पे जो ये जो बीटा एंगल होगा ये छोटा होगा, this is beta angle, this is alpha angle, beta is smaller than alpha. I hope आप लोगों को समझ में आया होगा, ठीक है बेटा। तो हमारा जो अब क्वेश्चन में क्या पूछा गया है उसके अकॉर्डिंग हम बात करते हैं। देखिए क्वेश्चन में क्या पूछा गया है, देखिए क्वेश्चन में बोला गया है If the resultant of A and B makes an angle alpha with the A and beta with B, then अब देखिए alpha is less than beta if A is greater than B, A is greater than B then alpha is less than beta. तो ये हमारा केस ये वाला करेक्ट होगा बेटा, तो फर्स्ट ऑप्शन हमारा करेक्ट होगा। आई होप आप लोगों को समझ में आया होगा, है ना। सेकंड देखिए सारे ऑप्शन मैंने ये जो सॉल्यूशन ही बनाया है यहाँ पे, तो सारा सॉल्यूशन ही बनाया है, है ना। ये हमारा ऑप्शन ये करेक्ट होगा बेटा, ठीक है, कंडीशन होगी सेटिस्फाई, है ना। तो आई होप समझ में आ गया होगा। इस लेक्चर के अंदर इतना ही मोर देन सफिशिएंट है। नेक्स्ट लेक्चर के अंदर हम लोग आगे के क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे। Thanks to all of you for watching this video, and अगर आप लोगों को ये लेक्चर अच्छा लग रहा हो और।